कैसे हैं आप लोग? नंबर सिस्टम स्टार्ट कर चुके हैं हम लोग। आज हम लोग सेकंड लेसन देख रहे हैं। यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरम देखेंगे। मैं ये आशा करता हूँ कि आप लोगों ने जो पहले लेक्चर में पढ़ाया गया what is natural number, what is whole number, what is integer, difference between rational and irrational number, ये सारी चीज़ें आपने बहुत ही अच्छे से समझ ली होगी। देखिए यहाँ पर हमने बोला है some useful results on irrational number. क्या है topic? Some useful result on irrational number. ठीक है, इरेशनल नंबर पर क्या है, कुछ रिजल्ट है। देखिए पहले यहाँ पर फर्स्ट थ्योरम है the product of non zero rational number and an irrational number is an irrational number. कभी भी अगर कोई एक रेशनल नंबर है और दूसरा क्या है, इरेशनल नंबर है, उन दोनों का क्या करते हैं हम, प्रोडक्ट करते हैं, तो हमेशा इरेशनल ही आने वाला है। ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है कि एक रेशनल नंबर और दूसरा इरेशनल का अगर हम कभी प्रोडक्ट करेंगे तो ऑलवेज इरेशनल आएगा। Three is a rational number and root seven is a irrational number, then multiplication of three and root seven becomes three root seven is an irrational number. ठीक है, तो आप इस तरीके से देख सकते हैं थ्री रूट सेवन इरेशनल है और root three five, root three into five भी इरेशनल नंबर है। ठीक, negative of an irrational number is an irrational number. अगर कोई नंबर निगेटिव, को, कोई नंबर क्या है, इरेशनल है, ध्यान से देखिए क्या बोला गया, negative of an irrational number is an irrational number. जैसे हमारे पास नंबर था माइनस रूट सेवन, हमने उसका निगेटिव कर दिया, माइनस को फिर से माइनस कर दिया तो क्या आ जाएगा, रूट सेवन, लेकिन वो भी क्या होगा, इरेशनल ही होगा। कि कोई अगर इरेशनल नंबर है उसका हम निगेटिव करते हैं तो negative of an irrational number is an irrational number. ये थ्योरम आपको अच्छे से याद करनी होगी अगर आप एक अच्छे मैथमेटिशियन बनना चाहते हैं, अगर आप क्लास नाइन्थ की मैथ को यूँ ही अच्छे से समझना चाहते हैं। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा सेकेंड थ्योरम। थर्ड थ्योरम देखिए क्या है, द डिफरेंस, ध्यान से सुनिए, the difference, sum, product and quotient of two irrational numbers need not be an irrational number because, देखिए difference, sum, product and quotient, देखिए क्या क्या यहाँ पर बोला गया है, the difference, the difference, sum, product and quotient of two irrational number need not be an irrational number. इसके लिए नीड not be, ठीक है, जरूरी नहीं है कि ये इरेशनल नंबर ही हो। जैसे रूट सेवन क्या है आप बताइए, रेशनल, माइनस रूट सेवन क्या है, इरेशनल, रूट सेवन भी इरेशनल, माइनस रूट सेवन भी इरेशनल, लेकिन इनका सम तो जीरो आ जाता है, एक रेशनल आ जाता है। मतलब दो इरेशनल नंबर को ऐड करने पर, दो इरेशनल नंबर को ऐड करने पर एक रेशनल आ गया, क्या आ गया, एक रेशनल आ गया। अब देखिए ये कैसे फॉल्स हो जाता, रूट सेवन क्या है, इरेशनल, समझ में आ रहा है आपको, और टू रूट सेवन क्या है, इरेशनल, ऐड करने पर क्या आ रहा है, थ्री, थ्री रूट सेवन। अभी तो ऐड करने पर जीरो आ गया था। मतलब कभी भी अगर डिफरेंस, सम, प्रोडक्ट और कोसेंट कर रहे हैं हम इरेशनल नंबर का, तो कभी रेशनल भी आ सकता है, कभी इरेशनल भी आ सकता है। समझ में आ रहा है? जैसे देखिए यहाँ पर रूट थ्री और रूट सेवन क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई रूट ट्वेंटी वन आ रहा है, दोनों क्या है, इरेशनल है, दोनों क्या है, इरेशनल है और आंसर भी इरेशनल आ रहा। लेकिन यहाँ पर देखिए रूट ट्वेल्व और रूट थ्री कितना आ रहा, सिक्स आ रहा है, रूट थर्टी सिक्स आएगा, root thirty six is equal to six. यहाँ पर इरेशनल आ रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या आ गया, रेशनल आ गया। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें रूट सेवन और रूट सेवन को हमने लिया, ठीक है, यहाँ पर देखिए ध्यान से रूट सेवन रूट सेवन क्या आ गया, जीरो आ गया, ठीक। ये दोनों रेशनल इरेशनल नंबर थे, इनको ऐड करने पर क्या आ गया, इरेशनल नंबर, ऐड करने पर रेशनल आ गया। ये भी तो इरेशनल नंबर थे, इन्हें ऐड करने पर क्यों इरेशनल आ गया, समझ में आ रहा? तो इरेशनल भी आ सकता, रेशनल भी आ सकता। कौन कौन सी कंडीशन में देखिए बहुत ही अच्छे से डिफरेंस, सम, प्रोडक्ट और कोसेंट, इन चार कंडीशंस में ऐसा हो सकता है, ऐसी चार स्थितियों में ऐसा हो सकता है, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहे होंगे थ्योरम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमें बताना है कि कौन कौन से रेशनल है और कौन कौन से इरेशनल है। यहाँ पर हमें रेशनल और इरेशनल का सिलेक्शन करना है। Root three is an irrational number, root nine is as rational, क्यों? क्योंकि ये थ्री है। अब यहाँ पर रेशनल और इरेशनल ऐड हो रहा है तो ये ऑलवेज क्या होगा, ये ऑलवेज इरेशनल होगा। क्या होगा? ऑलवेज इरेशनल नंबर होगा, ठीक। रे यहाँ पर क्या होगा, रूट सेवन और रूट थ्री दोनों ही क्या है, इरेशनल नंबर, लेकिन हम इनके डेसिमल एक्सपेंशन से जानते हैं कि यहाँ से इरेशनल ही आएगा, ठीक है। इसे भी इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं, यहाँ से भी क्या आएगा, इरेशनल नंबर, ये भी इरेशनल नंबर, ये कितना है, ट्वेल्व, ये भी इरेशनल नंबर है, ठीक है। रूट थर्टी सेवन क्या है, इसके भी डेसिमल एक्सपेंशन से हमें पता चल जाता है ये इरेशनल है, ये भी इरेशनल नंबर है, समझ में आ रहा है। इस तरीके से इन सभी नंबर्स को हम चेक कर सकते हैं। देखिए जो इसका डेसिमल एक्सपेंशन है, समझने की कोशिश करिए, हमने क्यों बता दिया वन जो 144 है रूट में वो रेशनल है, क्यों? क्योंकि हमें पता है उसका डेसिमल एक्सपेंशन में कुछ होता ही नहीं, वो तो 12 है। जबकि रूट फाइव का डेसिमल एक्सपेंशन कैसा है, नॉट रिपीटिंग है, ठीक है, नॉट टर्मिनेटिंग है, तो मैं जानता हूं उससे टू आप माइनस करेंगे ये इरेशनल ही रहने वाला है। अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है, देखिए स्टूडेंट समझने की कोशिश करिए, जो क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है इसे हम रिपीटिंग नहीं बोल सकते। यहाँ पर 3.03, उसके बाद 003, उसके बाद 0003, मतलब एक जीरो थ्री अगर रिपीट होता हो तो फिर भी हम रिपीटिंग बोल सकते हैं। कभी एक आ रहे हैं, कभी दो आ रहे हैं, कभी तीन आ रहे हैं जीरो, कभी चार, तो ये कौन सी कंडीशन है, नॉट रिपीटिंग. क्या क्या कंडीशन है, नॉट रिपीटिंग और नॉट Terminating, not repeating, non terminating के कंडीशन है ना, नॉट टर्मिनेटिंग है, नॉट रिपीटिंग है, तो ये क्या है? इरेशनल नंबर है। कैसा नंबर है ये? इरेशनल नंबर। ये देखिए 7.478478, ये टर्मिनेटिंग है डेसिमल एक्सपेंशन। कैसा है बताइए? टर्मिनेटिंग भी इसे हम बोल सकते हैं, रिपीटिंग है। क्या बोल सकते हैं? रिपीट। ये क्या कर रहा है? रिपीट कर रहा है। और जो रिपीटिंग होते वो कौन से नंबर होते? Rational number. अब आप यहाँ पर कहेंगे ये रिपीटिंग तो है, 7.478 रिपीटिंग है, लेकिन हम इसे p अपॉन क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते। तो मैं आपको बता दूं कि अभी हम आपको बताएंगे कि कैसे इस नंबर को p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। 0.3796, ठीक है, इसे हम p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। ये क्या है? टर्मिनेटिंग है। क्या है? It is a terminating decimal expansion, ठीक है। तो टर्मिनेटिंग अगर है, आप समझ पा रहे हैं, 0.3796 अगर टर्मिनेटिंग है तो ये रेशनल होगा या इरेशनल? जल्दी बताइए, रेशनल नंबर होगा, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप। देखिए यहाँ पर हमें प्रूफ करना है कि root seven minus root three irrational है। अब हम ऐसे बोलने के लिए तो बता सकते हैं रूट थ्री का डेसिमल एक्सपेंशन कैसा होगा, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होगा, रूट थ्री में भी होगा। लेकिन देखिए इसे हम कैसे समझते हैं, कैसे सॉल्व करते हैं। हमने इसे एक्सलेट कर दिया, ठीक है, हमने क्या किया, इसे स्क्वायर कर दिया। क्या कर दिया? स्क्वायर कर दिया बोथ द साइड. स्क्वायर करने पर क्या आ गया, एक्स स्क्वायर, यहाँ पर a minus b whole square से ओपन किया, सेवन प्लस थ्री टेन, ठीक है, minus two root twenty one, ten को माइनस कर दिया इधर, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ माइनस आ रहा तो माइनस कॉमन कर दिया, रूट ट्वेंटी वन की वैल्यू ये पता चल गई। अब x क्या था, x को हमने रेशनल माना था, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर भी रेशनल होना चाहिए, समझ में आ रहा है। अगर एक्स स्क्वायर रेशनल है तो टेन और टू भी रेशनल, इस तरफ से पूरा रेशनल ही आना चाहिए, ठीक है। और रूट ट्वेंटी वन क्या है, इरेशनल है, रूट ट्वेंटी वन क्या है, इरेशनल है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है, समझ में आ रहा है आपको। यहाँ पर अगर हम बात करें, ठीक है, तो ऐसा नहीं हो रहा है, इस कंडीशन में आप देख रहे हैं रूट ट्वेंटी वन इरेशनल, लेकिन दूसरी साइड में इरेशनल नहीं आ रहा है, मतलब ये कॉन्ट्राडिक्शन से ये फॉल्स हो गया कि एक्स रेशनल नहीं है, समझ में आ रहा है। अगर एक्स रेशनल नहीं है तो एक्स है क्या, इरेशनल, और एक्स क्या था, एक्स यही नंबर ही तो था, ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोगों को। यहाँ पर हमें प्रूफ करना है root seven is not a rational number, root seven not a rational number. हमने क्या किया, ठीक है, इसे हम प्रूव करेंगे कॉन्ट्राडिक्शन की मेथड से, ठीक। रूट सेवन को हमने पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया, ठीक है, क्या कर दिया, P and Q are integers having no common factor, ठीक है, और क्यू जीरो के इक्वल नहीं है। स्क्वायर कर दिया, P square is equal to क्या हो गया, सेवन क्यू स्क्वायर। पी क्या है, P square is an even integer, ठीक है, वो क्या है, एक तरीके का इंटीजर है, ठीक है, देख पा रहे हैं यहाँ से P square is an even integer, ठीक। अब देखिए पी स्क्वायर क्या है, एक इवन इंटीजर है, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पता है पी स्क्वायर इवन इंटीजर है, ये जो पी स्क्वायर है ये भी सेवन से डिविजिबल होगा, जो पी स्क्वायर है ये भी सेवन से डिविजिबल होगा, क्योंकि ये सेवन क्यू स्क्वायर ये सेवन से डिविजिबल है। तो हम p is equal to बोल सकते हैं सेवन के, p is equal to क्या बोल सकते हैं हम, सेवन के बोल सकते हैं नहीं, p is equal to हम सेवन के बोल सकते हैं। P square is equal to क्या आ जाएगा, forty nine K square, forty nine K square आ जाएगा। Seven Q square is equal to forty nine K square बोल सकते हैं हम। तो हम ये भी बोल सकते हैं Q square is equal to seven K square. इसका मतलब क्या, क्यू भी सेवन के मल्टीपल में है, क्यू भी सेवन के मल्टीपल में है, पी भी सेवन के मल्टीपल में है, तो ये ट्रू नहीं होगा ना, क्योंकि हमने तो बोला था इसका कोई फैक्टर ही नहीं है, ठीक है। तो एक कॉन्ट्राडिक्शन से तो ये तो फॉल्स हो गया, मतलब जो हमने रूट सेवन को रेशनल माना था, ठीक है, एज्यूम किया था root seven is a rational number, वो तो फॉल्स हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये भी इस तरीके से गलत हो जाएगा, ठीक। अब देखिए एक नया कॉन्सेप्ट हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर कोई ऐसा नंबर है जो टर्मिनेटिंग है, ठीक है, उसे तो आप लिख लेते हैं पी अपान क्यू के फॉर्म में, लेकिन कोई ऐसा नंबर है जो रिपीटिंग है, विच इज रिपीटिंग, तो हम उसे कैसे लिखेंगे पी बाई क्यू के फॉर्म में। जैसे कोई रिपीटिंग रहता तो मैं बोल देता हूँ कि ये रिपीटिंग है, ये रेशनल होगा, तो आप ये बोल सकते हैं ना कि सर अगर ये रिपीटिंग, रिपीटिंग है तो इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में भी हमें लिख लेना चाहिए। तो बिल्कुल सही आपका क्वेश्चन है, बिल्कुल लिख लेना चाहिए पी अपॉन क्यू के फॉर्म में। तो वही तो हम देखने वाले कैसे लिखेंगे पी बाई क्यू के फॉर्म में। अगर एक नंबर है x is equal to zero point six bar, six bar की मीनिंग वो सिक्स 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 रिपीट हो रहा है। हमने क्या किया, हमने कहा टेन से मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ, ten x is equal to six point six bar हो गया। अब ये जो सिक्स पॉइंट सिक्स बार है इसे हम बोल सकते हैं six plus zero point six bar, क्या बोल सकते हैं, जीरो पॉइंट सिक्स बार। ये क्या है, एक्स। अगर हमने इसे टेन से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर समझिए, अगर हमने इसे टेन से मल्टीप्लाई किया तो एक सिक्स तो पॉइंट के इस डायरेक्शन में आ जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स बार। अब सिक्स बार क्या है, एक्स, तो हम इसे सिक्स प्लस एक्स भी लिख सकते हैं, ठीक है, समझ में आ गया आपको, ठीक है, बहुत ही अच्छी बात। अब ten x is equal to six plus x है, nine x is equal to six, x is equal to six by nine, three two जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, टू बाई थ्री आ गया। टू बाई थ्री आप जानते हैं अगर टू को थ्री से डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स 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 आने वाला है। अब यहाँ पर एक नंबर था तो हमने टेन से मल्टीप्लाई किया था, यहाँ पर तीन नंबर हैं ऐसे, जीरो पॉइंट सिक्स थ्री वन, हमने वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, ये कितना होगा, वन थाउजेंड से अगर मल्टीप्लाई किया तो six three one point six three one bar आएगा, आ जाएगा या नहीं, ठीक है। अब देखिए one thousand x six thirty one plus x, क्यों, क्योंकि एक्स क्या है, एक्स यही तो है भैया zero point six three one six three one bar, ठीक है, हमने इस तरीके से बोल दिया, समझ में आ रहा है आपको। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, six hundred thirty one upon nine hundred ninety nine. अरे ऐसा क्वेश्चन कुछ नहीं, इससे आपको डरना नहीं, समझ में आ रहा है ना। ये जो मैंने रेड कलर कर दिया इस क्वेश्चन पे, कुछ नहीं है। आप ऐसे क्वेश्चन अगर आपको मिलते हैं तो क्लास नाइन के लिए कुछ भी नहीं है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन 123 प्लस जीरो पॉइंट फाइव बार है या नहीं, One hundred twenty three plus zero point five बार है, बिल्कुल है। अरे 123 तो खुद ही रेशनल है, मतलब 0.5 बार को करना है। आप वन डिजिट है, टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, nine x x is equal to five by nine, five by nine को ऐड कर लीजिए वन ट्वेंटी थ्री में ना। अब आप बताइए टफ है या आसान? ठीक है, बताइए इजी है टफ है ये जो आप पढ़े हैं? ठीक है, अगर ये आपको आसान लग रहा है तो बहुत ही अच्छी बात। ठीक है, इसो, इस, इन सारी चीज़ों को समझिए अच्छे से। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग एनसीईआरटी के क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, एनसीईआरटी के जो क्वेश्चन है उन्हें समझेंगे। ठीक है, जो एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट है। ठीक है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं इस तरीके के जो भी क्वेश्चन है। अब हम लोग क्या करेंगे, एनसीईआरटी पे फोकस करेंगे, because NCERT is a very important for class ninth and competitive exam. ठीक है, तो आज की क्लास यहीं।